नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपको मेरी चैनले में फिर से एक बार में हूँ आपकी वही अंजली रहते हैं आज सुपास ही लेकिन साथ नहीं होते कुछ लोग मुझसे जलती हैं बस खाक नहीं होते जी आपने सरी सुना हम आज के डेली नाशिफल की बात कर रहे हैं उनको मेरी और से धेल सारी गुदेशिश तो चलिए strikes करते हैं जिंदगी आप पर हिसती है ज़िप दुख्य होते हो जिंदगी याप फर मुस्कुराती है जब आप खोष होते हो लेकिन जिंदगी आपको सलाम करती है जब आप दूसरों को खुश करते हो हमेशा दूसरों के चहरे पर मुस्कान लाकर देखे भगवान भी आप पर नास करेंगे जिसे व्यक्ति ने अपनी आदते बदल ली वो कल बदल जाएगा लेकिन जिसने नहीं बदली उसके साथ कल भी वही होगा जो आज तक होता आया है आप अपना भविष्य नहीं बदल सकते पर अपनी आदतों बदल सकते हो और बदली हुई आदतें आपका भविष्य बदल देंगी आप भी अपनी बोरी आदतों को छोड़ दे अगर आप ऐसा करेंगे तो आप जिंदगी में सफलता जरूर हासल कर पाएंगे अगर आपके बाद जरूरत से जादा है तो उसे उनसे शेर कीजिए जिन्हें इसकी सबसे जादा जरूरत है सबसे पहले मैं आपको बता दू कि आज आपके लिए शुब रंक रहेगा परपल और शुब अंक रहेगा साथ आज का दिन मौज मस्ती भरा रहेगा अनंद रहेगा क्योंकि आप जिंदगी को पूरही तरह से जीएंगे आज कुछ नया और स्रिजिनात्मा करने के लिए दिन अच्छा है प्रिभावशाई और इंपोर्टन्ट लोगों से परीचे बढ़ाने के लिए समाजिक गतिविदियां अच्छे मौके दे सकते हैं आपको जल्दबाजी में इन्वेस्मेंट मत करें अगर आप सभी मुम्किन कोड़ों से परखेंगे नहीं तो नुकसान होगा अचाने से यात्रा की कारण आप जो हैं वो आपा धापी और तनाव का शिकार हो सकते हैं उधार मांगने वाले लोगों को नजर अंदाज करें तो बैठे रहेगा मत भेदो की एक लंबी शंखला के पनपने की कारण आपको सामझस से बिठाने में मुश्किल हो सकती है अज आपका कॉंसेंट्रेशन बिगर सकता है आज का जो देर हैं वो आपके लिए अंजान लोगों पर भरुसा करने से बचने का है कुछ लोग आपको नुकसान पहुंचाने की बेहग कोशिश कर सकते हैं किसी के भी बातों पर भरुसा करने से पहले अपने सर पर थोड़ी सी रिचार्च जो है यानि जांच परतार अवश्य करनी चाहिए अपना काम इमानदारे से करते रहेगा आपको किसी की बात से विचलित होने की आवश्यक्ता बिल्कुल भी नहीं है पर इस सिदी का समय के साथ हल मिल सकता है जितना उसके लिए परिशार होंगे उतना ही अपने लिए आप बाधाएं उत्पन कर सकते हैं किसी अपतिशित आय या विरासत से आप हाली में मिले आर्थिक जटके से उबर सकते हैं इस दन का जो है सोज समझकर आप इन्वेस्ट कीजिया अपने मौजूदा कोशिल को निखारनी और नई कोशिल को प्राप्त करने के लिए किसी कोर्स में ना मांग कन करना बुद्धी मानी रहेगी जरूरी मरमत का या फिर जो भी चीजें हैं आप देखबाल करने वालों की तंदरुस्ती और स्वास्ती आवश्यक्ताओं को पूरा करके घर में शांती स्थाबित कर सकते हैं शिक्षक या सलाहकार को सहायता की आवश्यक्ता होगी मारत दर्शन कहने के लिए अपनी नीजी इतहास को देखी लेकिन इसी भविश्यकों निधारित ना करने दे आज को जो दिन है वो आपके लिए थोड़ा नशा करने वाला भी हो सकता है आपको किस्मत का साथ मिलने में संदेह रहेगा अगर आप कुछ ऐसा काम करना चाह रहे हैं जिसके परिणाम को लिकर आपको संशी है आपको शक है तो ऐसे काम को आज डाल दिना ही बहुत बढ़िया रहेगा आपके लिए अज आपको कुछ लोगों को सलाह देनी पर सकती है कुछ मामलों में आपके विशीश योगिता का लोग सम्मान भी करेंगे अज आपको जिम्मेदानें से भागना बिल्कुल नहीं चाहिए बलकि भागने की बजाए उन्हें पूरा करने पर सूर दिना चाहिए अगर आप ऐसा करेंगे तो आपको सफ़ता निश्चिती मिल सकती है आज आप समाजी कारों में भी वीजी रहने वाले हैं और अपने शब्दों से किसी को प्रभावित भी कर पाएंगे अच्छी बात तो यह आ रही है कि अभी आपको अपने नेगटिव द्रिष्टी कोन से चुटकारव मिल सकता है धानिक माने के अच्छी अफसर दिखाई दे रहे हैं जो कि बहुत ही बढ़िया बात है आपके परिश्रम और अभ्यास से अच्छी रिजल्ट भी मिरेंगे देमदारी को लेकर कुछ परिशान रहेंगे जिससे संबंदित पक्ष के मध्य कला कलेश की भावना यतिना की सिती पैदा हो सकती है आपको ऐसा लगेगा कि यह जितनी रका मिलने चाहिए थी उसे कहीं कंद है हलाकि आए और वे के स्थर को और पुष्ट करने के लिए आपको पहले से जादा अधिक प्रयास करने की जुरूत पड़ी है आज स्टूरेंस के लिए जो है वो भी समय अनकूल दिख रहा है लेकिन आप कुछ जादा ही बोर हो सकते हैं अपने पढ़ाई को लेकर लेकिन जंता मत कीज़े धिरे धिरे आप उसमें एंटरेस्ट आना शिरू हो जाएगा वही यहां जलव लाइफ की बात करें तो अगर आप किसी के प्रती आकरशित हो रहे हैं तो उन्हें अपने पास आने दीजे चिंता मत करें अगर आप प्रती बधता को लेकर परिशान हैं तो अपना सब कुछ अपने साथे को दे कर देखिएगा दुनिया आपको जन्नत लगनी शुरू हो जाएगी अपने साथे के साथ काफी समय स्पेंट कर पाएंगे प्रेम सबंदों के लिहां से दिन काफी अच्छा और बहतर दिख रहा है विवाही जीवन में जो हैं आपके तनाव भी कम होते दिख रहे हैं कोई खास व्यक्ति आपके प्यार उपहार ये आपके इस नहीं की प्रती का पूरे दिल से प्रशंसा करेगा रोमांस जीवन को रोमांचिक बनाने के लिए बहत जरूरी है अज आपका जीवन साथे के साथ कुछ तनाव कईयों का हो सकता है लेकिन सबका नहीं अपनी बातों में किसी तीसरी को दाखिल मत होने दीज़ेगा अपने परिवार को और अपने प्यार को मजबूत बना के रखे ताकि कोई तीसरा आपके परिवार को आपके सबंदों को तोड़ कर भी खेल ना दे बिजनेस और करेड के बाद की जाए तो आपके मित्र आपकी वेपार में बहुत ही सहाइक सिद्ध हो सकते है अपने भाई बंदों से अच्छे रिलेशन बनाने का प्रियास कीजे तो बहतर होगा आज काम में आपका मन कम लग पाएगा आप एक ब्रेक लेने के बारे में सोच विचार भी कर सकते हैं जो की बैटर है वही आज आज आपको कुछ मामलों में लोकों का नेत्रित्व करने का मौका भी मिल सकता है धन कमाने के इस रोत बढ़ते रिखेंगे और आर्थिक सितियां भी सुधरती नजर आ सकती है शेर मजार आदी में ला मिलने की संभावना अभी नजर नहीं आ रही आप जितना जादा परिश्चन करेंगे उतना ही आधिक धन अरजित कर पाएंगे यहीं सफलता भी उतनी ही हासल कर पाएंगे वहीं आज इस्वास्ते की बात की जाएं तो इस्वास्ते की दृष्ची से इस समय आस्पताल जाना आनिवारे हो सकता है किसी के सेहत भी घर में खराब हो सकती है आपको उनका ख्याल लखना पड़ेगा हेल्थ के लिए जो है दिन कुछ आप के लिए खास छेचाक नहीं कहा जा सकता है कुछ क्रिनाईया जिनमें कोई चोट या दुर्गटना भी लग सकती है ऐसा हो सकता है आज आपको चाहिए कि अपने सॉयस्त को लेकर सतर करें और जितना हो सके उतना आप जो है अच्छी चीज़े खाई ग्रीन वेजिटेबल और फ्रूट्स का आप सहारा ले सकते है आज स्टुडन्स के लिए भी समय अनिकूल नजर आ रहा है स्टुडन्स अपने बढ़ाय में बीजी रहेंगे आने वारे दिनों में आप जो हैं काफी अच्छी सब्दा प्राप्ट कर पाएंगे वहीं आज आज आपके लिए शुब जो है उपाई रहेगा आज आज आपको घर के मुख्य दर्वाजे पर स्वास्ति का चिन बनाना चाहिए या फिर जो हैं आपको घर में नारिल रखना चाहिए मंदिर के अंदर और हाँ अगर आप को नजर लगी हुई है या आपके घर में कोई जो है नेगटिव उर्जा चुकी है तो आप नारिल को अपनी सर से साथ बार फिर कर किसी चुराहे पर या नदी में ढालाएं ऐसा करने से नेगटिव उर्जद दो रहेगी साथ ही में बुरी नजर से भी आपको बच्चा मिलता रहेगा और साथ ही में बजरंग बान का पाट अवश्य कीजिगा इसे आपको बहुत ही जादा फायदा हो सकता है तो दोस्तों गर आप कोई वीडियो चे रगी हो तो लाइक करने शेर करें और आप हमारे चैनल को सब्स्ट्राइब करना बलकुल भी मत भूलीगा धन्यवाद